नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. Doctor Saheb के आज के इस वीडियो में हमारे साथ मौजूद है Dr. Rakesh Kumar. Doctor Saheb कान नाक गला रोग विशेषज्ञ हैं। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, मैं Dr. Rakesh Kumar.
Doctor साहब, सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और ऐसे में कान दर्द की समस्या आम हो जाती है। लोग बहुत शिकायत करते हैं कि कान दर्द होने लगा है, क्या इसको अनदेखा करें या फिर ठीक हो जाएगा कुछ दिनों में, या फिर अगर ना देखा ध्यान दिया गया तो ये कितना खतरनाक हो सकता है?
आ, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। आजकल सर्दियों का मौसम की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में बहुत सारे मरीज आ रहे हैं हमारे पास कि डॉक्टर साहब अभी मैं जस्ट ठंड लगी है और कान में दर्द हो रहा है। तो यूजुअली जब अभी शुरुआती जो अवस्था जो ठंड की होती है उसमें एक्सपोजर हुआ और ये ना, नाक से होते हुए गले तक जाती है और फिर यदि आप प्रॉपर सही समय पर यदि आप दवा या डॉक्टर से परामर्श नहीं लेंगे तो कानों तक इन्फेक्शन जा सकती है। यूजुअली इसमें हम लोग एक नली होती है कान और नाक और गले को जोड़ती है जिसको हम लोग यूस्टेशियन ट्यूब बोलते हैं, और उसमें ब्लॉकेज की वजह से अंदर में कान के अंदर में सूजन आ जाती है, फिर धीरे धीरे फ्लूइड जमने के कारण वो पेन शुरू हो जाता है। तो ऐसे में सही टाइम पर डॉक्टर से परामर्श कर लेने पर आप इस समस्या का निदान हो सकता है। यदि इसमें जरा सी लापरवाही बरतने पर फिर आगे कान के पर्दे में सूजन और फिर सुराख होने की भी संभावना रहती है, फिर वो आगे चल के फिर कान बहने की शिकायत हमेशा के लिए होने होने लगती है।
डॉक्टर साहब, अगर कान दर्द होता है तो देखा जाता है कि आमतौर पे अमूमन डॉक्टर के पास जाने से पहले लोग घरेलू उपाय की तरफ ज़्यादा रुझान होता है कि कुछ घरेलू उपाय करके देखते हैं। जैसे बहुत से लोगों का मानना है कि प्याज के रस को डालेंगे तो वो दर्द ख़त्म हो जाएगा, अदरक के रस को डालेंगे तो दर्द ख़त्म हो जाएगा, तो ये वाकई में काम करता है?
आ, नहीं, एक्चुअली गांव देहात में कुछ प्रचलन ऐसी होती है कि ऐसा करने से सही, लेकिन आ, ये सब गलत है। ऐसे में कभी भी प्याज का रस या अदरक का रस या नींबू का ये सब नहीं करनी चाहिए। अच्छा है कि सही टाइम पर आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर आ, इसका इलाज शुरू कर दें।
डॉक्टर साहब, अभी अगर हम देखें कि बचाव कैसे करें, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, खासकर बच्चों में भी समस्या होती है कान दर्द की, तो ध्यान पहले से ही क्या रखा जाए, कैसे बचाव किया जाए, लोग अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसा क्या कर सकते हैं अभी जो कान का ख्याल रखे, दर्द ना हो?
सबसे पहला तो सुबह में ठंड और रात में ही ज़्यादा अफेक्ट करता है लोगों को। तो सुबह सुबह आप कोशिश करें कि यदि मॉर्निंग वॉक वगैरह में जा रहे हैं तो कान और गले को ढक कर ही निकले और जितने भी गर्म कपड़े का आप इस्तेमाल करें ज़्यादा अच्छा है और ठंडी चीज़ें से परहेज़ करें। जो भी हो गर्म ही चीज़ें यूज करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे बचाव के ही उपाय यही है ताकि ठंड का एक्सपोजर आपको ना लगे।
और जैसा कि आपने बताया कि जो सुबह के समय जो ये करते हैं, बच्चे उसमें आ जाते हैं कि बच्चों पर देखा जाए, बच्चों पर ध्यान दिया जाए तो वो कैप नहीं लगाते, वो अपनी मनमानी करते हैं।
जी, आजकल सुबह में बच्चों का जो स्कूल होता है, ऐसे में यूजुअली स्कूल भी जाना ज़रूरी है, लेकिन पेरेंट्स की एक ज़िम्मेवारी होती है कि अपने बच्चों को आ, सही गर्म कपड़े से पहना कर ही उनको भेजें और कान और गले को ढक कर ही रखें, ज़्यादा अच्छा है और ठंडी चीज़ें बच्चों को ना खाने दें।
तो शुक्रिया डॉक्टर साहब, जो आपने जानकारी दी है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक्स, धन्यवाद।
तो आप डॉक्टर राकेश कुमार को सुन रहे थे, जिन्होंने पूरी जानकारी हमारे साथ साझा की है कि अगर सर्दियों में कान दर्द की समस्या होती है तो क्या उसे हम अनदेखा कर सकते हैं या फिर तुरंत ही डॉक्टर से मिलना चाहिए। इन तमाम जानकारी पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले, साथ ही डॉक्टर साहब से आपके क्या सवाल है हमें कॉमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।